राम राम जी, क्या हाल है सारे का? Real India Channel पर आप सारे साथियों स्वागत है भाई। आज आपके लिए दो बड़ी अपडेट लेकर के आया हूँ। तो अपडेट भाई हरियाणा में HTET EXAM और सीईटी EXAM को लेकर के रहने वाली है साथियों। तो अपडेट क्या कुछ रहने वाली अपडेट जानने के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और भाई वीडियो को ज्यादा से ज्यादा साथियों तक शेयर जरूर कीजिएगा ताकि सभी साथियों को अपडेट मिल सके। और जो साथी भाई चैनल पर नया आता तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, अपने साथियों से चैनल को सब्सक्राइब जरूर करवाए ताकि जो इसी तरह से आपको सरकारी नौकरी भर्तियों जुड़ी, सरकारी कर्मचारियों जुड़ी और जो अन्य भी बड़ी अपडेट है वो भी आपको मिलती रहे। तो चलिए साथियों शुरू कर लेते हैं बिना टाइम वेस्ट के वीडियो। तो साथियों सबसे पहले बड़ी अपडेट पर बात कर लेते हैं सीटी को लेकर के। तो भाई हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने एक सप्ताह गुजर जाने के बावजूद सीटी में संशोधन का नहीं भेजा मुख्य सचिव को प्रस्ताव। हाईकोर्ट में एचएसएससी ने आगामी दिसंबर तक सीटी आयोजित कराने का दिया हुआ है वादा। तीन साल से लाखों युवा कर रहे हैं ग्रुप सी और ग्रुप डी के सीटी टेस्ट का इंतजार। तो हरियाणा के मुख्य सचिव ने हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग को गत तेईस अक्टूबर को पत्र भेजकर कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी सीटी में हाई कोर्ट के फैसले बाद टिप्पणी भेजने को कहा था, मगर एक सप्ताह बीत जाने के बावजूद आयोग ने मुख्य सचिव को सीईटी संशोधित करने के बारे में अपना प्रस्ताव नहीं भेजा है। और अभी तक एचएसएससी ने ग्रुप सी और ग्रुप डी के लिए एक ही बार सीईटी आयोजित कराया है और लाखों युवा दोनों सीईटी होने का इंतजार कर रहे हैं। तो भाजपा ने 2024 के विधानसभा चुनाव में संकल्प लिया हुआ है कि पांच साल में दो लाख पक्की भर्तियां मिशन मेरिट पर की जाएंगी, मगर अभी तक जिन चौबीस हजार पदों का रिजल्ट निकला है वे पद पहले से ही विज्ञापित थे और हाईकोर्ट के निर्देश के बावजूद जो है पुनर्विज्ञापित किया गया था। तो इसीलिए इन पदों के लिए दूसरे योग्य युवा भाग नहीं ले सकते थे क्योंकि सीटी नहीं होने से उनके पास सीटी प्रमाण पत्र नहीं था। इसीलिए सबसे पहले सीटी में संशोधन की आवश्यकता है और प्रदेश सरकार सीटी में संशोधन करना चाहती है, मगर इसके लिए सरकार ने कर्मचारी चयन आयोग से भी जो है टिप्पणी की मांग की थी ताकि जो एचएसएससी की इच्छा अनुसार संशोधन हो सके, मगर आयोग ने अभी तक जो है टिप्पणी नहीं भेजी, जबकि आयोग पहले इतनी तेजी दिखा रहा था कि विधानसभा चुनाव के दौरान ही मुख्य सचिव को पत्र लिख करके सीटी आयोजित करने का आग्रह कर रहा था। चूंकि हाई कोर्ट ने सीटी में सामाजिक आर्थिक मानदंड के दिए हुए अंक समाप्त कर दिए हैं और इसीलिए सीटी में संशोधन तो होना ही है, मगर सीटी पहली बार हुआ था इसलिए सीटी में शॉर्ट लिस्ट करने का मानदंड भी जो है ठीक नहीं है। तो यह चार गुणा है, मगर उम्मीदवार चाहते हैं यह क्वालिफाई हो। अब जो है एक और बड़ी अपडेट दिखा देते मैं आपको सीटी को लेकर, जो कोचिंग सेंटर वाले हैं भाई उनके जो मुखिया हैं और कुछ सीटी कैंडिडेट हैं उनका जो है क्या कुछ कहना है भाई, उसको लेकर के भी जो है एक बड़ी अपडेट जो आज के न्यूज़पेपर में प्रकाशित हुई। भाई कोचिंग देने वाले संस्थाओं के मुखिया और उम्मीदवारों ने सीटी बारे दिए सुझाव। भाई हालांकि हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग और हरियाणा सरकार को सीटी में संशोधन करने का फैसला करना है, मगर इन भर्तियों के इच्छुक अभ्यर्थियों को कोचिंग देने जाने वाले संस्थाओं के मुखियाओं और उम्मीदवारों ने जो है सीटी बारे सुझाव दिए हैं। उनकी मांग है कि सीटी क्वालिफाई हो, न्यूनतम पचास फीसदी अंक हो, उन्होंने ये सुझाव दिए। परीक्षा कैलेंडर का प्रकाशन, किसी भी प्रक्रिया का पहला चरण घटना की तारीखों का सीमांकन होना चाहिए।
ताकि अभ्यर्थी उस परीक्षा के समय और कार्यक्रम को समझ सके जिसके लिए वह तैयारी कर रहा है। इसलिए एचएसएससी को अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर परीक्षा कैलेंडर प्रकाशित करना चाहिए, जिससे आयोग इस उद्देश्य के लिए तिथि को उपयुक्त समझे। और यह प्रस्ताव एचएसएससी और आरआरबी, एसएससी, आरआरबी सहित जो पूरे भारत की जो विभिन्न भर्ती एजेंसियां हैं उनके साथ साथ जो कई राज्य भर्ती एजेंसियां जैसे एचपीएससी, राजस्थान कर्मचारी चयन आयोग और निकटवर्ती राज्य भर्ती एजेंसियों से लिया गया है। तो परीक्षा पाठ्यक्रम का प्रकाशन, वही परीक्षा के संचालन का दूसरा चरण पाठ्यक्रम का सीमांकन होना चाहिए, जिसके चारों ओर प्रतिभागियों का परीक्षण किया जाना है और पिछले अभ्यास और अन्य भर्ती एजेंसियों द्वारा अपनाई गई कार्यप्रणाली के अनुसार सीईटी परीक्षा में उम्मीदवार के बुनियादी आईक्यू स्तर और सामान्य ज्ञान का परीक्षण किया जाता है। इसलिए सीईटी प्री परीक्षा के लिए आपके यह पाठ्यक्रम प्रस्तावित है। राज्य का सामान्य ज्ञान तैंतीस फीसदी, राज्य के सामान्य ज्ञान को कुल परीक्षा पाठ्यक्रम का एक तिहाई भाग बनाया जाना चाहिए ताकि अधिकतम अभ्यर्थी राज्य के भूगोल, इतिहास, राजनीतिक ज्ञान और हरियाणा राज्य के गठन में महत्वपूर्ण घटनाओं से परिचित हो सकें। अन्य विषय सड़सठ फीसदी, गणित, रीजनिंग, हिंदी, अंग्रेजी, science, computer and GK and current. CET परीक्षा क्वालिफाई होने की प्रकृति, जो उम्मीदवार सीईटी में कम से कम पचास फीसदी अंक प्राप्त करता है तो उसे अगली परीक्षा यानी नॉलेज टेस्ट के लिए शॉर्ट लिस्ट किया जाना चाहिए, यानी सीईटी क्वालिफाई टेस्ट माना जाना चाहिए। हालांकि वह अगली परीक्षा में बैठ सके, भले विज्ञापित पदों की संख्या कितनी भी हो, चाहे श्रेणीवार या समूहवार विभाजन किया गया हो, क्योंकि सीईटी प्रैक्टिस एचएसएससी में हाल ही में शुरू हुई है और इसीलिए उसे उस, इसे जो है उस समय तक क्वालिफाइंग नेचर का होना चाहिए जब तक उपयोग उचित समझे। तो हर साल ग्रुप सी ग्रुप डी के लिए सीईटी परीक्षा हो, हर साल वह ग्रुप सी और ग्रुप डी के लिए सीईटी परीक्षा होनी चाहिए। ग्रुप डी सीईटी के पहले तकनीकी पदों समेत ग्रुप सी का सीईटी होना चाहिए। इसके बावजूद जो है ग्रुप डी के पद का सीईटी होना चाहिए, जिसमें न्यूनतम योग्यता के रूप में दसवीं पास होना आवश्यक है। सुधार पोर्टल, एक सुधार पोर्टल को उस समय खोलने की सुविधा होनी चाहिए जिससे आयोग उचित समझे, ताकि यदि किसी अभ्यर्थी द्वारा सीटी प्री या किसी अन्य चरण की परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन भरने के दौरान कोई गलती की गई है तो उसे अभ्यर्थी द्वारा परीक्षा के आयोजन से पहले जो है दूर किया जा सके। ये जो है सीटी को लेकर अपडेट थी भाई। और अब आपको HTET को लेकर अपडेट दे देते हैं भाई, जो कि आज के न्यूज़पेपर में प्रकाशित हुई है। तो भाई HTET के लिए आवेदन चार नवंबर से होंगे लाइव। तो हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड द्वारा निदेशालय शिक्षा सेकेंडरी निदेशालय सेकेंडरी शिक्षा हरियाणा के निर्देशानुसार हरियाणा अध्यापक पात्रता परीक्षा 2024 यानी HTET लेवल एक दो तीन का आयोजन सात व आठ दिसंबर को करवाया जा रहा है। तो सात दिसंबर को लेवल तीन की परीक्षा साढ़े तीन बजे से पाँच बजकर तीस मिनट तक और आठ दिसंबर को लेवल दो की परीक्षा सुबह दस बजे से बारह बजकर तीस मिनट तक और लेवल एक की परीक्षा जो है साढ़े तीन बजे से पाँच बजकर तीस मिनट तक आयोजित करवाई जाएगी।
तो परीक्षा से संबंधित सूचना बुलेटिन बोर्ड के आधिकारिक वेबसाइट पर उपलब्ध है। बोर्ड प्रवक्ता ने बताया कि इच्छुक अभ्यर्थी HTET के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर दिए गए लिंक के माध्यम से चार नवंबर दो हज़ार चार नवंबर को जो है दोपहर एक बजे से चौदह नवंबर रात्रि बारह बजे तक वही आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन परीक्षा शुल्क के सफलतापूर्वक जमा करने के बाद अभ्यर्थी पुष्टिकरण पृष्ठ का प्रिंट लेना सुनिश्चित कर लें। उन्होंने बताया कि अभ्यर्थी अपने विवरण, फोटो, हस्ताक्षर, अंगूठा निशान, लेवल, विषय के चयन, लेवल दो व तीन, जाति वर्ग, दिव्यांग श्रेणी व गृह राज्य में पंद्रह से सत्रह नवंबर तक ऑनलाइन संशोधन कर सकते हैं। तो चौदह नवंबर उपरांत ऑनलाइन आवेदन तथा सत्रह नवंबर उपरांत विषय सुधार की अनुमति नहीं होगी और इस संदर्भ में कोई भी जो है प्रार्थना प्रतिवेदना किसी भी माध्यम से स्वीकार नहीं की जाएगी। तो ये वही जो दो बड़ी अपडेट थी। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को भी शेयर करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे एक नई लेटेस्ट अपडेट के साथ। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।